नमस्कार दोस्तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि बिहार में New Rasaan Kart के लिए Online Apply शुरूख कर दिया गया है लेकिन दोस्तो जब आप यहाँ पर Apply करते हैं New Rasaan Kart के लिए जब आप यहाँ पर Member को Add करते हैं यानि कि 10 साल से नीचे का छोटे बच्चे का जब आप यहाँ पर member add करते हैं तो उनका है पर add नहीं होता है बाकि दोस्तों 10 साल से उपर का जितना का भी आप यहाँ पर member add करना चाहें आप यहाँ पर add कर सकते हैं लेकिन 10 साल से नीचे का जैसे आप यहाप पर add करते हैं, तो आपका यहाप पर add नहीं होता, काफी सारी आपको problem देखने को मिल पाते हैं, तो दोस्तो हम यहाप आपको like दिखा पा रहे हैं, और यहाप पर देख पर है कि हमने यहाप पर 9 साल उम्र वाले बच्चों का आपर हमने member को add किया है, जो कि देख पर है कि 10 साल से कम का है, आप चाहे तो इससे भी कम का आपर member को add कर सकते हैं, तो किस तरीके से आप यहाप यहाप पर member को add करेंगे, पूरी डिटेल के साथ आपको स्टेडियो में बताने वाले हैं वीडियो को सुरू से लेके लास्ट तक देखते रहे हैं दोस्तो आपको बताने के लिए हमने यहाँ पर एक वेक्ति का login ID डाल दिया है इसी परकार आप अपने हाँ पर login ID और यहाँ पर password और इस तरीके से capture fill up करेंगे उनके बाद आपको login वाले option पर आपका हाँ पर click कर देना है यहाँ पर आप जैसे click करेंगे आप successfully यहाँ पर जब login हो जाएंगे और login होने के बाद आपके समने कुछ इस तरीके से इनका interface खुल करके आजाता है अब आपका हाँ पर member add करने के लिए आप direct उस option पर जा सकते है आपका हाँ पर apply वाले option पर click करना है यहाँ पर आपके समने इतने सारे options आएंगे आपको edit application वाले option पर यहाँ पर click करना है अब यहाँ पर देखिए applicant आ चुका है member आ चुका है और यहाँ पर upload document और final submit हमें यहाँ पर member add करना है तो direct हम यहाँ पर member वाले option पर click करेंगे तो यह जो page हमें member वाले option पर इस तरीके से direct ले करके चले जाएगा इस तरीके से यहाँ पर आ जायागे, हाँ पर नीचे आएंगे तो इस तरीके से देख पार है कि हम आपर कितना member add हुआ है वो यहाँ पर देखने को मिल पा रहा है तो इस video में हम आपको बताने वाले है कि आप यहाँ पर 10 साल से कम age वाले बच्चे का कैसे आप यहाँ पर name को add करेंगे तो फटा-फट हम यहाँ पर एक detail डाल देते हैं जैसा कि आप लोग देख पार है हमने यहाँ पर सभी detail को डाल दिया है केवल हमने यहाँ पर date of birth और उम्रू को हमने यहाँ पर fill up नहीं किया है कुछ लोग यहाँ पर बोलते हैं कि sir हम यहाँ पर इनका eye का सुरोत क्या डालेंगे क्योंकि यहाँ पर बच्चा है कुछ नहीं करता है तो कुछ नहीं करता है दोस्तों आप यहाँ पर direct zero डाल दीजे कोई भी दिक्कत नहीं है उनका मासिक eye क्या है कोई भी मासिक आए नहीं है तो आप यहाँ पर डिरेक्ट जीरो लगा दीजिए इस तरीके से आप यहाँ पर सारा डिटेल को फिलप कर देंगे अब रही बात यहाँ पर 10 साल से कम उम्र वाले बच्चों के यहाँ पर कैसे मेंबर एड करेंगे तो जन्मतिती वाले उप्चन पर आप यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर कैलेंडर खुल करके आ जाएगा जो भी यहाँ पर उनका डेट अब बर्थ रहोगा आप यहाँ पर डेट अब बर्थ डालेंगे चलिए 2010 को हम यहाँ पर कर देते हैं 12 कर देते हैं और उनके बाद 2012 उनके बाद चलिए कोई भी डेट ले लेते हैं उनके बाद यहाँ पर देखे 10 साल भी उम्र यहाँ पर आ रहा है कोई भी दिक्कत नहीं है लेकिन 10 साल से अब चली हम यहाँ पर कम एज करते हैं यानि कि 10 साल से कम करते हैं आपको क्या करना है calendar वाले option पर जाने यहाँ पर air वाले option पर इस तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे ठीक है आप चली हम यहाँ पर 2000 चलीए 14 कर देते हैं ठीक है और यहाँ पर चलीए randomly हम यह यहाँ पर कोई भी एक date ले लेते हैं और यहाँ पर हम देखे जैसे click करेंगे तो यहाँ पर देखे उम्र इनका नहीं यहाँ पर घटा 10 साल से नीचे यहाँ पर नहीं हो रहा यानि कि जो कोई 8 साल का है या 7 साल का है वो यहाँ पर नहीं होगा चाहिए आप यहाँ पर कुछ से आपको डालना है जो भी आपका डेट अब बर्थ होगा यानि कि जनमतिती होगा सही जनमतिती लें डालेंगे यहाँ पर और उम्र नहीं आ रहा कोई भी दिक्कत नहीं है लेकिन आप यहाँ पर change करके उनके बाद जो आपका real date of birth है वो डालेंगे पहले आपको सबसे अधिक एर डालना है फिर उनके बाद जो real date है वो आप air डालेंगे तो हम यहाँ पर चलिए 2015 डालता है ठीक है आपको दिखाने के लिए इस तरी के से हम यहाँ पर इनको कम करके डाल दिये हैं अब उनके बाद क्या करना यह गलत क्योंकि आएगा नित आपको ऐसे रहने देना सारा detail डाल देंगे अब क्या करना आपको add member वाले option पर click कर देना ठीक है बस आपको add option पर इस तरी के से click करेंगे इस तरी के से हाँपर processing लेगा आपको कुछ दिर तक wait करना है इस तरी के से ह नहीं पर देखे आपको edit और delete का option दिया गया है आपको edit वाले option पर जाना ठीक है edit वाले option पर जैसे click करेंगे तो आपके सामने edit का page खुल करके आजाएगा अब हम यहाँ पर नीचे आते हैं इस तरी के से नीचे आते हैं अब यहाँ पर आप लोग खुदी देख लीजे हमन आपको क्या करना इनका उमर को बढ़ाना होगा 15 के जगह आप यहाँ पर इनको बढ़ा करके जैसे की उमर बढ़ाना है तो आप यहाँ पर 15 के जगह 12 रख सकते हैं 11 रख सकते हैं 2010 2009 इस तरीके से डालेंगे उनके बाद फिर आप यहाँ पर दोबारा से इसी तरीके से यान पर आप जैसे सलिक करेंगे तो आपका इंपर उमर में कोई भी बद्लाव नहीं होगा बाकि जैसा वैसे रहेगा बस आपको सही डिटेल डालने के बाद आप एड मेंबर वाले ऑपशन पर क्लिक करके मेंबर ऐड कर देंगे बाकि आपको नीचे आना एडिट वाले option पर एडिट वाले option पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप वहाँ पर देखेंगे आपका यहाँ पर जो उमर है वो already यहाँ पर घटावा मिलेगा यानि कि उमर इनका जो उमर है अपने फ्रेंड के साथ जरूर सेर करें ताकि उन लोगों को भी इसके बारे में जानकारी मिल सके चनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें इसी तरह की इंफोमेशन पाने के लिए